Shri Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि होलाष्टक के दौरान आप लोगों को क्या-क्या कार्य नहीं करने चाहिए। साथ ही होलाष्टक के दौरान यह भी हम आपको बताएंगे कि शुभ कार्य करना वर्जित क्यों माना गया है। होलाष्टक के दिन से होली की शुरुआत मानी जाती है। बच्चे, बड़े और सभी इस दिन से गुलाल से हल्की फुल्की होली खेलना प्रारंभ कर देते हैं। इसके अंतर्गत 6 मार्च को बरसाना में लठमार होली तथा 7 मार्च को नंदगांव में लठमार होली भी खेली जाएगी। तो सबसे पहले फाल्गुन मास की पूर्णिमा को होलिका का पर्व मनाया जाता है एवं इसकी सूचना होलाष्टक से प्राप्त होती है। होलाष्टक का मतलब है होली से ठीक 8 दिन पहले। 8 दिन ज्योतिष एवं शास्त्रों के अनुसार होलाष्टक के 8 दिन समस्त मांगलिक कार्य करना निषेध माने गए हैं। इस वर्ष होली 2 मार्च 2018 को मनाई जाएगी। होलाष्टक 23 फरवरी को लगेगा, जो होलिका दहन यानी कि 1 मार्च तक रहेगा। होलाष्टक को ज्योतिष की दृष्टि से एक दोष माना गया है। मान्यता है कि होलाष्टक के दौरान सभी शुभ कार्य करने पर अपशगुन होता है, अर्थात इस दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं करने चाहिए। होलाष्टक का शब्द का मतलब होता है होला और अष्टक, इन दोनों शब्दों से मिलके होलाष्टक बना है, यानी कि होली से 8 दिन पूर्व होलाष्टक कहलाते हैं। दरअसल होली एक दिन का पर्व नहीं होता, वह पूरे 9 दिन का पर्व होता है, जो कि चैत्र महीने के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा, जिसे दुल्हंडी भी कहा जाता है, उस दिन से रंग और गुलाल खेलने के साथ यह समाप्त हो जाता है। होलाष्टक के दौरान हिंदू धर्म शास्त्रों में बताए गए 16 संस्कार जैसे कि गर्भाधान, विवाह, पुंसवन, नामकरण, चूड़ाकरण, विधारंभ, गृह प्रवेश, गृह निर्माण, गृह शांति, हवन, यज्ञ कर्म आदि को नहीं किया जाता। साथ ही नई नौकरी में जाना या नया बिजनेस शुरू करना, नई गाड़ी लेना या कोई भी नया सामान होलाष्टक के दौरान नहीं लिया जाता है, क्योंकि वह बहुत शुभ दिन माने जाते हैं। यानी कि उन दिनों के बीच आप लोग कुछ भी ना करें, वह अशुभ समय काल होता है। मान्यता है कि होलाष्टक के दौरान किए गए कार्यों से कष्ट प्राप्त होता है। इस दौरान किए गए विवाह आदि संबंध टूट जाते हैं और घर में दुख और कलेश की स्थिति बनती है। होलाष्टक आरंभ होते ही दो डंडों को स्थापित किया जाता है। इसमें से एक होलिका का प्रतीक है और दूसरे का संबंध विष्णु भक्त prahalad से है। होलाष्टक से होली के आने की दस्तक मिलती है। साथ ही फाल्गुन शुक्ल पक्ष की अष्टमी के दिन होली उत्सव के साथ साथ होलिका दहन का भी तैयारियां जोरों शोरों से शुरू हो जाती है। सबसे पहले होलाष्टक शुरू होने वाली अष्टमी के दिन होलिका दहन के स्थान पर गंगा जल छिड़क कर वहां पर उसमें सूखे उपले, सूखी घास और होलिका दहन के लिए लकड़ियां लगाना शुरू हो जाती हैं।
सूखी लकड़ियां, विशेषकर ऐसी लकड़ियां होती हैं जो कि सूखने के कारण पेड़ों से टूटकर गिरी हों। आप लोगों को होलाष्टक के दौरान, क्योंकि यह बहुत अशुभ समय काल माना जाता है, ना तो किसी को कुंडली दिखानी चाहिए और ना ही कुंडली देखनी चाहिए। ऐसा करने से आपको ग्रह दोष भी लग सकता है। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Shri Home Remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।